हलो एंड वेलकम टू लास्ट हो मेरा नाम है नवीन सुकला और इस वीडियो में हम डिसकस करेंगे केवलिंग के बारे में बट बिफोर वी स्टार्ट अगर आप हमारे चैनल पर नए है तो पहले चैनल को सब्सक्राइब करें एंड प्रेस दबल लाइकन let's start china clay china clay को kaveline भी कहा जाता है पहले clay होता क्या है तो clay minerals is an aggregate of minerals and colloidal substances यह क्या होता है aggregate होता है minerals or colloidal substances का जो कि commonly क्या होता है कि जब उसको अप भीगाईएगा पानी से तो वो क्या हो जाएगा प्लास्टिक लाइक हो जाएगा और जब आप उसको फायर पे उसको पकाईएगा वेन यू बर्न इट इन्टो फायर इट विल बिकम हाडर लाइक इस्टोन जैसा हाड हो जाएगा देर आर वेरियस तैपस अफ ले लाइक केवलीन बॉल क्ले फायर क्ले बेंटोनाइट एक्सेक्टरा चाइना क्ले उन्ही में से एक है और पॉपुलरली इसको केवलीन के नाम से जाना जाता है mode of occurrence क्या है तो चाइना क्ले अकर्स associated with pre-cambrian granites, pagmatites, phylites and cysts, गोंडवाना सेल्स and sandstones as bedded deposits and within the tertiary sandstones and underlying letterites in many parts of the country क्या है कि pre-cambrian granites, nices, pagmatites, phylites में आपको चाइना क्ले associated मिल दाएगा गोंडवाना सेल्स and sandstones bedded deposit के form में भी मिलते हैं और फिर tertiary sandstones and underlying letterides के रूप में भी आपको countries के different part में आपको China clay मिल जाएगा As a result, it results from the chemical weathering of alumnus rock alumnus rock जितने भी हैं, उनका जब chemical weathering होता है तो उससे जो by product बनता है, that is the kaolin and China clay hydrothermal actions also plays an important part in the formation of clay clay के formation में hydrothermal actions भी बहुत important role play करता है अब uses क्या है, तो cement industries में पहले तो clay का use होता है ceramic industries में couplet बनाने के लिए, cosmetics में, मुलतानी मिटी आप नाम सुने होंगे that is kaolin, उसके बाद फिर और भी बहुत सारे cosmetics में kaolin का use किया जाता है glass industries में, paint industries में, paper industries में, pesticides, refactory bricks बनाने के लिए और भी बहुत सारे चीज़ों में kaolin का, means china clay का use होता है सबसे most important आप use देखे होंगे, जो chinimity के cups होते हैं, cup plate बनाने के लिए तो वो chinimity के cup that is the kaolin china clay distribution अगर हम देखें, तो केरला में जो कनूर और कोलम district है वहां largest deposit है china clay का पूरे इंडिया में, चलिए अभी हम google map की मदद से इसको हम देखें यह हमारा प्यारा भारत और हम जूम करते हैं केरला की तरफ, केरला में आपको कनूर district मिलेगा यह है कनूर district कि यहाँ आपको kaolin के largest deposit मिलेंगे नेक्स्ट चलते हैं हम केरला के कोलम district में यह है केरला में हम जूम करेंगे कोलम district में आपको कोलम district में भी यह भी clear होगा थोड़ा यह कोलम district है और यहाँ भी आपको kaolin के largest deposit मिलेंगे distribution अकरेंस तो पूरे इंडिया में है इंडिया के ऐसा कोई state नहीं होगा जहां कि आपको clay नहीं मिलेगा but mainly जो important clay के deposits हैं वो हैं आपको आंदर प्रदेश में कुडपा इस्ट गुदावरी करनूल इन सभी एरियास में में वेस्ट गुदावरी साइट में अप अश्रम में लखिंपूर शीव शागर एरियास में देखेंगे तो आपको केवलीन की deposit मिल जाएंगे जारखन में आपको भूम शाहिब गंड धनबाद राची हजारी बाग पलामू डिस्टिक्स में उसी तरह बिहार में आपको भागालपूर गया में मिल जाएगा गोवा में पेंडा गुपिम तलूक गुजरात में एहमदाबाद बरोडा कच्छ उसके बाद हर्याना में फरीदाबाद है वहा कर दो